हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Cricket Expert में। दोस्तों, भारत और न्यूजीलैंड के बीच होने वाली दो टेस्ट सीरीज का पहला मुकाबला 25 से 29 नवंबर तक कानपुर के ग्रीन पार्क स्टेडियम में आयोजित होना है। दोस्तों, ये test series world test championship के दृष्टिकोण से भी काफ़ी महत्व रखती है और आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं कानपुर के ग्रीन पार्क पिच को, जो मैच के पांचों दिन के दौरान किस दिन कैसा खेल दिखा सकती है और जानेंगे इसके बारे में सभी अनसुलझे रहस्य कि मैच के दौरान यह पिच कैसा खेलते हुए हमें नज़र आ सकती है। दोस्तों, इससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे भारतीय टीम जहां रोहित शर्मा, विराट कोहली, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी को पहले ही आराम दे चुकी थी, वहीं केएल राहुल के चोटिल होने की वजह से अपने पांच प्रमुख खिलाड़ियों के बिना उतर रही है, तो न्यूजीलैंड की टीम में भी उनके तेज गेंदबाज ट्रेंट बोल्ट नहीं खेलते नजर आएंगे। आपको क्या लगता है कौन सी टीम बेहतर करेगी, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हम pitch Report बताएं उससे पहले आपसे कहना चाहेंगे, चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल ज़रूर दबा लीजिए, क्योंकि अगर आप क्रिकेट को पसंद करते हैं तो क्रिकेट संबंधी सारी छोटी बड़ी अपडेट आपको बिल्कुल फ्री में देने के साथ साथ सभी मैच की बेस्ट ड्रीम इलेवन टीम बिल्कुल फ्री में दी जाती है। तो चैनल अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए अब देखते हैं कानपुर के ग्रीन पार्क की पिच को कि ये कैसा है और कैसा खेल दिखा सकती है पांचों दिन टेस्ट मैच के दौरान। दोस्तों, कानपुर की यह, का यह पिच इस बार काली मिट्टी से बनाया जा रहा है, जो मोस्टली धीमी पिच मानी जाती है। यहाँ पर बल्लेबाजों को ज़्यादा अवसर मिलता है। हालांकि काली विकेट का फ़ायदा ये रहता है कि थोड़ा सा जल्दी ये टूटने लगता है और मैच के तीसरे दिन से इसमें क्रैकिंग शुरू हो जाएगी, हल्की हल्की दरारें शुरू हो जाएंगी। हालांकि बात करें इस काली मिट्टी की खासियत की, तो ये ठंडी की मौसम में शुरू हो रहा है ये मुकाबला नवंबर 25 को, तो ठंडी में थोड़ी सी नुकीली हवाएं यहाँ पर बहेगी और शुरुआती ओवर्स में तेज गेंदबाजों को मदद जरूर मिलेगी, लेकिन इसके बाद बैटिंग करना आसान रहेगा। बात करें सबसे हम, पहले हम पहले दिन की, तो पहले दिन शुरुआती एक दो घंटे तेज गेंदबाजों के लिए अच्छा रह सकता है। इसके बाद बैटिंग करना पूरी तरह से अच्छा रहेगा। यहाँ पर मैच के दूसरे और दिन भी काफ़ी अच्छी खासी बैटिंग पिच रहेगी। मैच के तीसरे दिन लंच तक ठीक ठाक रहेगी और इसके बाद यहाँ से दरारें बढ़नी शुरू हो जाएंगी। दरारें पड़ने का मतलब ये है कि यहाँ पर अब स्पिनर्स को ज़्यादा फायदेमंद रहेगी। अश्विन, जडेजा, मिचेल सेंटनर जैसे स्पिन गेंदबाजों को यहाँ ढेरों अवसर मिलेंगे, खासकर मैच के तीसरे, चौथे और पांचवें दिन, और ये दरारें लगातार बढ़ती जाएंगी। हालांकि अभी भी मैच के तीसरे दिन भी यहाँ पर बैटिंग करना ठीक रहेगा। हालांकि गेंदबाजों को खासकर स्पिन गेंदबाजों को मदद मिलनी शुरू हो जाएगी। जबकि बात करें हम मैच के चौथे दिन तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी खासी मूवमेंट मिलने लगेगी और बैटिंग थोड़ा सा मुश्किल होने लगेगा। तो बात करें फाइनल डे पाँचवें दिन की तो पाँचवें दिन यहाँ पर बैटिंग करना ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, जबकि स्पिनर्स को काफ़ी अच्छी खासी मदद मिलने वाली है। दोस्तों, बात करें यहाँ के पिछले इतिहास की तो कुल मिला के 22 मुकाबलों में केवल 10 मैचों का ही रिजल्ट आया है और बाकी के 12 मुकाबले ड्रा रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर ज़्यादा बैटिंग फ्रेंडली ही पिच बनाई जाती है। तो ये इसकी भी उम्मीद है कि क्रैकिंग थोड़ा देर से हो तो मैच ड्रॉ हो जाए। हालांकि अगर भारतीय टीम को पहले बैटिंग करने का अवसर मिल जाए तो चौथी इनिंग में रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा की फिरकी के आगे कीवी बल्लेबाजों को टिकना मुश्किल हो जाएगा। वैसे आपको क्या लगता है कौन सी टीम यहां मैच जीतने वाली है और आपका फेवरेट प्लेयर कौन सा है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।